हेलो गाइस, मैं श्वेता आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने YouTube चैनल पे। और गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Switch Board को डेकोरेट करने का वीडियो। तो आजकल अगर आप Switch Board को डेकोरेट करना चाहते हैं ना तो बहुत सारे स्टिकर्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन अगर आप पेंटिंग का शौक़ रखते हैं और ख़ुद से ही डेकोरेट करना चाहते हैं अपने Switch Board को, तो आपको कोई भी डिज़ाइन आपने चूज़ करके ड्रॉ कर लेनी है Switch Board के पास में और फिर उसके बाद उसको कलर कर देना है। तो मैंने इसके पहले ना रूम की एक वॉल को डेकोरेट किया था इस तरह से, ये देखिए बहुत ही अच्छे से फ्लावर्स वगैरह बना करके उसको पेंट किया था। फिर उसके बाद कुछ Switch Board भी मैंने डेकोरेट किए हैं बटरफ्लाई वगैरह बना करके, या फिर आप फेरी वगैरह बना लें, फ्लावर्स वगैरह बना लें, तो बहुत ही आसान होता है इसको करना। और सबसे मेन बात आती ना कि आपने कलर कौन सा चूज़ करना है, तो मैंने जो कलर यूज़ किए हैं वो है वॉल कलर्स ही। तो जो मेरा रूम पेंट हुआ था जब, तो बहुत सारे कलर मेरे पास बचे हुए थे, तो मैंने उन्हीं सारे कलर्स को यूज़ करके ना वॉल को अपने डेकोरेट कर लिया था। और अगर आपके पास वॉल वाले कलर नहीं है ना, तो आप एक्रेलिक पेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं अपने वॉल को डेकोरेट करने के लिए, या फिर अपने Switch Board के साइड में आप उसका यूज़ करके Switch Board को डेकोरेट कर सकते हैं। तो Switch Board को डेकोरेट करने के लिए ना सबसे पहला स्टेप हमें ये करना है कि अपने Switch Board के अकॉर्डिंग एक डिज़ाइन चूज़ करनी है और उसको अच्छे से ड्रॉ कर लेना है Switch Board के साइड में। और फिर उसके बाद ना उसमें स्टेप बाय स्टेप हमें कलर फिल करने हैं। तो मैंने यहाँ पे जैसे कि ट्री बनाया हुआ है और इस पर बहुत सारी बर्ड्स बनाई हैं। तो सबसे पहले मैंने ट्री को कलर किया है, फिर उसके बाद उसकी जो पत्तियां हैं उनको कलर किया है। तो आपने स्टेप बाय स्टेप काम करना है। जैसे कि अगर आपने ट्री कलर किया, उसके बाद उसको प्रॉपरली सूख जाने दें, फिर उसके बाद उसकी पत्तियों को कलर करें, क्योंकि क्या होता है कि अगर आप गीले पेंट पे ही हाथ लगाएंगे ना तो दीवार पे धब्बे आ जाएंगे, इसलिए स्टेप बाय स्टेप आपने सारा काम करना है। तो मैंने पहले ट्री कलर किया, फिर सारी पत्तियाँ कलर किया, फिर इसके बाद वन बाय वन मैंने सारे बर्ड्स को कंप्लीट किया है। और ये देखिए बहुत ही प्यारा सा लुक आया है मेरे Switch Board का। तो इसी तरह ना आप भी कोई भी डिज़ाइन चूज़ करें और उसके बाद उसको ड्रॉ करके अच्छे से उसको पेंट कर लें और अपने Switch Board को एक बहुत ही खूबसूरत सा लुक दे सकते हैं आप इस तरह से। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching my video.